कसम इस बंदे ने इतनी गालियां दी है ना, हमारे दो बंदों में लड़ाई होती है किसी कपल में, किसी फैमिली में, तो वो बाहर नेबर्स को भी पता नहीं होती, तो किस हद तक लड़ाई, किस हद तक ये बंदा गिर गया होगा कि लड़ाई सोशल मीडिया पे है।
तो आप लोग इनको जानते ही होंगे, खुशी पंजाबन है ये, विवेक चौधरी की वाइफ है, जो कि इनकी लव मैरिज हुई थी। और कुछ दिनों से ये लोग बहुत ज़्यादा सुर्खियों में है, बहुत ज़्यादा खबर में है, इनके बीच में भी वही सारा हो गया है। और ये जो वॉइस है ये लखनीत ब्लॉग के जो चल रहे थे ना झगड़े लफड़े और जो भी उनकी कंट्रोवर्सी चल रही थी, वो टाइम पे ये लोग उनकी कंट्रोवर्सी में कूदे थे, खूब लाइवें किए थे, खूब वीडियो बनाए थे और इस तरह की बातें किए थे कि घर के झगड़े बाहर नहीं लेकर आना चाहिए। जबकि खुशी पंजाबन ने खुद ही एक वॉइस लीक की है, वो वॉइस भी आप लोगों ने सुनी होगी, अगर नहीं सुनी है तो मैं आगे लगा दूंगी, तो आप लोग वो वॉइस भी सुन लेना। तो इनके घर में भी कुछ इसी तरह से चल रहा है, इनके घर में अचानक से ही लफड़े झगड़े शुरू हो गए। और जिस तरह से ये लोग दिखाते हैं सोशल मीडिया पे कि बहुत अच्छी फैमिली है, बहुत प्यारी फैमिली है, सब जने देख के दुआ मांगते हैं कि ऐसी सास, ऐसे ससुरे, ऐसा हस्बैंड हमें भी मिले, ऐसा घर हमें भी मिले। और फिर इनके अंदर की क्या-क्या सच्चाई निकल के आती है। और ये एक कपल नहीं है, बहुत सारे कपल है ऐसे वाईटी पे और इंस्टाग्राम पे जिनका दिखता कुछ और था, बाद में उनकी खबर कुछ और ही निकल के आई है। तो कौन सी वॉइस इसने लीक की थी वो भी पहले आप लोग सुन लीजिए, फिर आगे बात करते।
अब तो प्यार प्यार से समझा रहा तुझे मैं।
क्या बता पापा मार दोगे मुझे? मार दो।
मैं मारने के लिए नहीं बता रहा हूँ तुझे।
आपने तो बोला ना कि मैं मैं तो मर्डर भी कर सकता हूँ।
मैं
इनको ये देखो, इनको बोलो गाली मत दो।
मैं मैं मेरी बात सुन, मैं तुझे पहले भी कहा था ना।
पापा जी आप आप लोगों के पास ही मेरा सब कुछ देखो सोशल मीडिया हर राजा चाहिए मुझे, बस
अगर तुझे मेरी राजा चाहिए क्या तुझे? एक मिनट, राजा चाहिए क्या? एक मिनट मेरी बात सुन, राजा चाहिए क्या तुझे?
राजा चाहिए मुझे।
बहन चोद, पहले भी तुमने सुना है किसी से राजा मांग लेगी तो अपने साथ, फिर मेरे से उल्टी सीधी सुनेगी।
राज आप आप ही गाड़ी में बैठे थे जब।
तू मेरी बात सुन, हाँ तू मेरी बात सुन ले, तू कोर्ट से ले लिए, हम भी देखेंगे,
ठीक है पापा जी।
ठीक है नहीं?
तो जी सुन लिया आप लोगों ने किस तरह की लैंग्वेज यूज़ की जा रही है। खुशी को विवेक पीछे से गंदी गाली दे रहा है, ससुर भी गाली दे रहा है। और सोशल मीडिया पे इनके इतने अच्छे मतलब वीडियो नज़र आते थे कि लोग दुआएं मांगते थे, लोग कमेंट कर कर के बोलते थे हमें भी दुआ दो, इस तरह की सास ससुरे और घर हमें भी मिले। लेकिन सच्चाई देख लो क्या निकल के आई है। इनके पीछे जो झगड़े का जो रीज़न है ये है कि विवेक चौ-, चौधरी का, अ, अफेयर चल रहा है, जिसकी वजह से, अ, इसको ये पकड़े गया और इसकी बीवी को पता चल गया, उसके वजह से ये सारे कुछ झगड़े हुए हैं। और जितना भी इसका खुशी चौधरी का जितना भी सोशल मीडिया अकाउंट वगैरह जितना कुछ भी है सब कुछ इन लोगों के पास में है, राजा चौधरी के घर वालों के और घर राजा चौधरी के पास में है। और वो बोल रही है कि मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, सब कुछ आप लोगों के पास है, सिर्फ मुझे मेरा राजा चाहिए, मतलब कि इन लोगों का बेटा, जो कि वो मना कर रहा है, बोल रहा है कि जाके कोर्ट से ले लो। इस तरह की सारी कंट्रोवर्सी हुई थी। आज की ताज़ा खबर ये है कि पता चला है कि इनका डिवोर्स हो चुका है और बच्चे की जो कस्टडी है वो दादा दादी और उसके बाप को मिल चुकी है और खुशी को बिल्कुल भी इसके अंदर मतलब इंसाफ बोल लो या जो भी है वो नहीं मिला। हालांकि बहुत टाइम से जब से इन लोग सोशल मीडिया से गायब है तब से इनके केस चल रहे हैं। बहुत जने ने इन लोगों को कोर्ट में देखे भी है कि ये लोग कोर्ट पे जा रहे हैं और अभी ये खबर आ रही है कि डिवोर्स भी हो चुका है और बच्चे की कस्टडी भी खुशी को नहीं मिली। और इनका जो सोशल मीडिया अकाउंट है जैसे कि इंस्टाग्राम है, यूट्यूब है, इन सबसे इन लोग बहुत टाइम से दूरी बनाए रखे हैं, कहीं पे कोई अपडेट नहीं आ रही है। इनके फ़ैन और इनके जितने भी सब्सक्राइबर है सब जने डिमांड कर रहे हैं कि आप अपने सोशल मीडिया पे आके सारी सच्चाई बताओ। और अभी ये भी खबर आ रही है कि बहुत जल्दी विवेक चौधरी लाइव करने वाला है और सारी सच्चाई जो भी है वो सब कुछ बताने वाला है और खुशी पंजाबन भी जवाब देंगी आके। अब वो लोग सच में आते हैं नहीं आते हैं, जवाब तो देना पड़ेगा क्योंकि इनकी भी घर, इनकी भी रोजी रोटी चलती तो यूट्यूब से है, इंस्टाग्राम से है, तो फिर ये छोड़ के तो ये लोग जाएंगे नहीं और आके नॉर्मल वीडियो तो बना नहीं सकते हैं। लोगों के इतने सारे जो सवाल है उनके जवाब तो इनको देने ही पड़ेंगे। तो बहुत जल्दी ये लोग लाइव वगैरह करके ना लोगों को जवाब देने वाले हैं। और जिस तरह से लखनीत फैमिली में इतने लफड़े झगड़े जो चल रहे थे, जो कि पूरा सोशल मीडिया ने तमाशा देखा था, अब जाके इनका भी तमाशा देखेंगे। और ये लोग बहुत ज़्यादा कूदे थे लखनीत फैमिली के तमाशों में और बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी बातें किए थे कि घर से बाहर बात नहीं आनी चाहिए, नेबर तलक के नहीं जानी चाहिए। ये लोगों ने तो सोशल मीडिया पे लेकर आ गए। अब देख लो कि इनकी भी बातें है ना सोशल मीडिया पे आ चुकी है, कब से आ चुकी है, इनके ऊपर बहुत सारी बातें भी हो रही है और अब इनको आना पड़ेगा और सारी सच्चाई बताना पड़ेगा। तो यहाँ पे इस बात को लेके इनकी बहुत ज़्यादा बेइज्जती हो रही है कि दूसरों के ऊपर तुम लोग इस तरह से जो बातें कर रहे थे, दूसरों के फटे में टांग डाल रहे थे, तो अब तुम लोगों का क्या हुआ। इस चीज़ को लेके इनकी बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाई जा रही है सोशल मीडिया पे, बहुत ज़्यादा इनकी ट्रोलिंग भी हो रही है। अब तो जितने भी यूट्यूबर है ना सबसे ही भरोसा उठ गया है कि इतनी अच्छी अच्छी फैमिली दिखाते हैं, इतनी हंसी खुशी मोहब्बत दिखाते हैं और पीछे से क्या क्या निकल के आता है। ऐसे बहुत सारे लोगों का हुआ है और बहुत सारी फैमिली में ऐसा हुआ है कि उनको जब उनके कंट्रोवर्सी बाहर आती है ना तो यकीन नहीं होता है कि ये लोगों के बीच में ऐसी कंट्रोवर्सी भी हो सकती है। और सबसे ज़्यादा अभी किसी का ये हुआ है ना, शौक लगा है।
विवेक और खुशी का लगा है, बहुत ज़्यादा शौक लगा है, क्योंकि इनकी लव मैरिज थी, जो कि खुशी के माँ बाप को ये पसंद नहीं था, विवेक बिल्कुल भी पसंद नहीं था, फिर भी उसने जीत करके उनको मना के और फिर इससे शादी की थी। और आज देखो ये शादी का अंजाम एक बच्चा भुगतेगा जिसका कोई कसूर नहीं है। एक बेटा पैदा की, इसके बाद में पता चला कि उसका कोई अफेयर चल रहा है, जिसके वजह से इनके बीच में कलेश हो गया। और ये भी पता चला है कि जो विवेक है वो इल्ज़ाम लगा रहा है कि खुशी का अफेयर चल रहा है, खुशी कैरेक्टर की अच्छी नहीं है। लेकिन ज़्यादातर जो मेजोरिटी है ना वो खुशी के साथ में खड़ी है और विवेक को गलत बोल रही है कि उनकी कुछ चीज़ें और भी कोई वॉइसें लीक हुई है। अगर पॉसिबल हुआ तो मैं आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करूँगी। और इन लोग इस तरह से भी सामने आए हैं विवेक के घर वाले और विवेक के लोग इतने ज़्यादा मतलब गंदे साबित हुए हैं कि इन लोगों ने उसकी कमाई का सारा जरिया, सारा सोशल मीडिया वगैरह सब कुछ छीन लिए है और उसको बोल दिए कि हम तुझे कोई भी हक नहीं देंगे, कुछ भी नहीं देंगे और कोर्ट से जो चाहिए ना जाके ले ले। और कोर्ट में पता नहीं क्यों इसको कुछ भी नहीं मिला, यहाँ तक कि इसके बच्चे की कस्टडी भी नहीं मिली। और हाँ, इसके जो बच्चा है ना वो ज़्यादा दादा दादी और आ, मतलब जो ना ददियाल है ना उसके ही ऊपर हिला हुआ है। अगर के बच्चा वहाँ पे भी रहता है तो खुशी को वैसे तो कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि उसको पता है कि बच्चा उसके साथ, उन लोगों के साथ में भी खुश रहेगा और लोग भी बच्चे को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। लेकिन एक माँ तो माँ होती है ना, तो ये सब चीज़ें देख के ना बिल्कुल भी एक तो अच्छा नहीं लगा, सबसे ज़्यादा बुरा किसी के लिए लगा है तो वो बच्चे के लिए लगा है। बाकी आप लोगों की क्या राय है प्लीज़ आप लोग भी कमेंट में ज़रूर बताना। और आप लोग क्या बोलते हो, क्या जो हंसी खुशी दिखाते हैं, जो बहुत अच्छी फैमिली बन के दिखाते हैं कि हमारी फैमिली में कोई मसले मसाइल नहीं है, क्या उनके ऊपर भरोसा करना चाहिए? क्योंकि उन लोग सिर्फ और सिर्फ अपने साथ में बीस मिनट का ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लोग शेयर कर देते हैं, जो कि चौबीस घंटे का दिन और रात होती है, इसमें से बीस मिनट के वीडियो में क्या ही इंसान इनके ऊपर भरोसा करे। तो प्लीज़ अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।